नमस्कार, आज हम Principles of Case Work मतलब वैक्तिक सेवा कार्य के सिद्धांतों के बारे में चर्चा करेंगे। समाज कार्यकर्ता के लिए मानव संबंधों की प्रकृति का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। तो एक समाज कार्यकर्ता द्वारा कुछ सिद्धांतों का पालन करना आवश्यक होता है, जिससे वो अपना कार्य निष्ठापूर्वक संपन्न कर सके। तो आइए हम जानते हैं वैक्तिक सेवा कार्य के सिद्धांतों के बारे में। पहला सिद्धांत है Principle of Individualization, मतलब वैयक्तिकरण का सिद्धांत। तो यहाँ पर यह है कि प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे से अलग होता है, उसकी परिस्थितियाँ अलग होती हैं और समस्याएं अलग होती हैं। कभी-कभी समस्याएं एक होती हैं लेकिन उनके कारण अलग-अलग होते हैं। तो सा-, एक सामाजिक कार्यकर्ता को प्रत्येक व्यक्ति को अलग-अलग तरीके से अपनाना चाहिए, मतलब उसको ये मालूम होना चाहिए कि हर व्यक्ति अलग-अलग है। दूसरा सिद्धांत है Principle of Acceptance, मतलब स्वीकार्यता का सिद्धांत। तो एक सामाजिक कार्यकर्ता को हर व्यक्ति को स्वीकार करना है, मतलब वो किसी भी शारीरिक रूप से किसी भी तरीके का हो, दुर्बल हो, शक्तिशाली हो, उसमें न-, नकारात्मक हो, सकारात्मक सोच की प्रकृति का हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, मतलब व्यक्ति को, हर व्यक्ति उसके लिए विशेष है और हर व्यक्ति को उसको स्वीकार करना, जैसा वो है वैसा स्वीकार करना आवश्यक है, ताकि एक सामाजिक कार्यकर्ता व्यक्ति की, प्रत्येक व्यक्ति की निष्ठापूर्वक और बिना किसी भेदभाव के उसकी समस्या का समाधान कर सके, उसकी सहायता कर सके। तीसरा सिद्धांत है आत्मनिश्चय का सिद्धांत या Principle of Self-determination. मतलब एक सेवार्थी को यह पूरा अधिकार होता है कि वह अपनी सहायता स्वयं कर सके। मतलब कि अगर सामाजिक कार्यकर्ता उससे कोई, अ, सलाह दे रहा है या उसकी समस्या का समाधान कर रहा है, तो ये पूरी तरीके से एक सेवार्थी पर डिपेंड करता है कि वह उसकी सलाह ले या ना ले। वो चाहे तो उसकी सलाह को, अ, मना भी कर सकता है। तो ये एक सेवार्थी के ऊपर उसका अधिकार होना चाहिए कि वो अपना, अपनी सहायता स्वयं कर सके या जो सलाह दे रहा है सामाजिक कार्यकर्ता उसमें पूरे, पूरी तरीके से सहयोग करे। चौथा सिद्धांत है Non-judgmental Attitude, मतलब अनिर्णयात्मक प्रवृत्ति। एक सामाजिक कार्यकर्ता को अनिर्णयात्मक प्रवृत्ति का होना चाहिए। एक सामाजिक कार्यकर्ता को उसकी समस्या का अध्ययन करना चाहिए, व्यक्ति की समस्या का अध्ययन करना चाहिए, ना कि उसकी समस्या में कोई निर्णय लेना चाहिए या उस अपने मन में व्यक्ति के प्रति कोई विचारधारा बना लेनी चाहिए। उसको जजमेंटल नहीं होना चाहिए ताकि वह का, अपना कार्य अच्छे से कर सके। पांचवा सिद्धांत है Purposeful Expression of Feelings, मतलब भावनाओं का उद्देश्यपूर्ण प्रकटन। एक सेवार्थी को अपनी सकारात्मक व नकारात्मक दोनों प्रकार की भावनाओं को प्रकट करने का पूर्ण अधिकार होता है। अगर वह अपनी भावनाओं को प्रकट कर पाएगा पूरी तरीके से और बिना किसी डर या भय के, तो तभी एक सामाजिक कार्यकर्ता उसकी भावनाओं को समझ सकेगा। तो सामाजिक कार्यकर्ता को एक सेवार्थी के उसकी भावनाओं को प्रकट करने का पूरा मौका देना चाहिए, जिससे एक सामाजिक कार्यकर्ता उसकी भावनाओं को समझ सके और उसकी समस्याओं का समाधान कर सके। छठवां सिद्धांत है Controlled Emotional Involvement, नियंत्रित संवेगात्मक संबंध। एक कार्यकर्ता को सेवार्थी के साथ कार्य करते समय अपनी भावनाओं को, अपने संवेगों को हमेशा नियंत्रित में रखना चाहिए, जिससे वह अपने कार्य को ईमानदारी से और बिना भावनाओं में बहे अच्छे तरीके से करे। सातवां सिद्धांत है Principle of Confidentiality, मतलब गोपनीयता का सिद्धांत। एक सामाजिक कार्यकर्ता को सेवार्थी द्वारा बताई गई बातों को हम गोपनीय रखना चाहिए, मतलब उस उसको किसी और को उदाहरण के तौर पर भी नहीं बताना चाहिए। जब वह उसकी बातों को गोपनीय रखेगा तभी वह एक सेवार्थी एक सामाजिक कार्यकर्ता पर विश्वास करके अपनी समस्या को बता सकेगा। आठवां प्रिंसिपल है Principle of Participation, मतलब सहभागिता का सिद्धांत। इसमें समस्या का जो समाधान निकालते हैं एक सामाजिक कार्यकर्ता या सेवार्थी दोनों मिलकर, तो सेवार्थी का भी पूरी तरीके से सहभागिता होनी चाहिए किसी भी समस्या के समाधान में, क्योंकि एक सेवार्थी ही अपनी स्थितियों को, परिस्थितियों को, उसके वातावरण को जानता है। तो हम ये कह सकते हैं कि सामाजिक कार्यकर्ता और सेवार्थी दोनों का ही समस्या के समाधान में पूरी तरीके से सहभागिता होनी चाहिए। नौवीं सिद्धांत है Principle of Communication, सम्प्रेषण का सिद्धांत। एक सामाजिक कार्यकर्ता और सेवार्थी को अपनी बातों को एक दूसरे तक पहुंचाने के लिए एक सही सम्प्रेषण का चुनाव करना चाहिए, या जिससे कि एक सामाजिक कार्यकर्ता समाधान बता सके और सेवार्थी अपनी समस्याओं को बता सके।
कम्युनिकेशन नॉन नॉन वर्बल भी हो सकता है, वर्बल भी हो सकता है। जैसे दिव्यांग लोगों के साथ हम उसी तरीके से डील करना पड़ता है। एक सामाजिक कार्यकर्ता में कम्युनिकेशन स्किल का होना बहुत ज़रूरी है। हमने सामाजिक कार्यकर्ता के स्किल्स को लेकर एक वीडियो बनाया है, तो वो आप लिंक पर देख सकते हैं उस वीडियो को।